तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन लिख लेते हैं। Question mark minus one nine six five seven minus three three nine nine four equal to nine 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 nine. जो क्वेश्चन मार्क है उसके जगह पे हम लोग उसका मान एक्स मान लेंगे। इक्वल का रूल है, अगर कोई प्लस लेफ्ट में हो वो अगर राइट में जाना चाहते तो वो माइनस हो जाएगा और माइनस वो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, और प्लस अगर इस तरफ से उस तरफ जाना चाहते तो माइनस, और माइनस इस तरफ से उस तरफ जाना चाहता है तो प्लस होगा। उसके बाद क्वेश्चन मार्क पे जगह पे हम लोग एक्स मान लेंगे और बाकी संख्या को एक तरफ कर लेंगे। तो गाइस एक्स तो गाइस एक्स को हम लोग एक तरफ रखेंगे और बाकी सभी संख्या को एक तरफ। जो पहले माइनस नाइनटीन सिक्सटी फाइव और सेवन जो था वो माइनस में था, वो अगर राइट में जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। उसके बाद minus three three nine nine four जो पहले माइनस में था वो अगर राइट में जाएगा, इक्वल के राइट में जाएगा तो वो प्लस हो जाएगा। और ये तो पहले से ही मौजूद था, नाइन नाइन वो पहले से प्लस में था, वो प्लस में रहेगा। उसके बाद हम तीनों का सम कर लेंगे। उसके बाद ये आएगा नौ सात सोलह, सोलह चार बीस। चलो ये सम कर लेते हैं, ठीक है। ये होगा पाँच और ये होगा ये होगा छः पंद्रह, ये होगा छः और ये होगा तीन और ये होगा छः, यानी तिरसठ पैंसठ और ज़ीरो, मतलब तिरसठ हज़ार छः सौ पचास। ये उत्तर ऑप्शन ए होगा।